गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज हम अपना चैप्टर आगे बढ़ाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको मैं कोरोना के बचाव के तरीके आपको बता दूँ कि हमें किस तरह से कोरोना से बचना है। आपको पता है कि स्कूल, कॉलेजेस सब बंद इस समय पड़े हैं। क्यों? क्योंकि कोरोना अभी तक समाप्त नहीं हुआ है, इसकी कोई वैक्सीन नहीं आई है और जब तक इसकी वैक्सीन ना आए, हमें खुद से ही इसका बचाव करना है। इसके बचाव के तीन तरीके हैं। सबसे पहला है कि हम कहीं भी किसी से भी मिले तो उससे हम छह फीट की दूरी बनाए रखें। ठीक है? हमको दूरी बनाए रखना है, किसी से हाथ नहीं मिलाना है, किसी से सामान लेना देना नहीं है। दूसरा 20 सेकंड तक साबुन से अच्छी तरह हाथ धोएँ। अगर हम बाहर से कहीं से कुछ सामान लेके आ रहे हैं या किसी से मिलकर आ रहे हैं तो उसके बाद हमें अच्छी तरह से 20 सेकंड तक अपने हाथ धोने चाहिए। और तीसरी और सबसे ज़रूरी जो इसमें ज़रूरत है हमें मास्क पहनने की। हम घर में रहें या घर से बाहर निकलें, हमें बिना मास्क के नहीं जाना है। और मास्क पहनने का तरीका होना चाहिए, ऐसे नहीं कि हमने सिर्फ़ मुँह में लटकाया। मास्क को हमें मास्क से अपने नाक और मुँह दोनों को कवर करना है, दोनों बंद करने हैं, ढक के रखने, जिससे कोई भी बाहरी कीटाणु हमारे शरीर में प्रवेश ना करे। तो बच्चों, अगर आप इन तीन चीज़ों का ध्यान रखोगे तो हम कोरोना से लड़ सकेंगे और अपने को कोरोना से दूर रख पाएँगे और अपने परिवार और समाज को इससे सुरक्षित रखेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर। तो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने अलंकार की परिभाषा पढ़ी थी, ठीक है, कि अलंकार किसे कहते हैं। एक बार मैं फिर थोड़ा सा इसको रिपीट कर देती हूँ कि अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, अलम और कार। अलम का अर्थ होता है शोभा और कार का अर्थ होता है बढ़ाने वाला। और अलंकार के दो भेद होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। यहाँ पर शब्दालंकार के भी तीन भेद होते हैं, अनुप्रास अलंकार, ठीक है, यमक अलंकार और श्लेष अलंकार। तो बच्चों, पिछली वीडियो में मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया था कि अनुप्रास अलंकार कहाँ पर होता है। अनुप्रास अलंकार का मतलब क्या होता है? जहाँ पर एक ही वर्ण कई बार आए, ठीक है, अगर एक ही वर्ण एक से अधिक बार आता है तो वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार होता है।
अनुप्रास अलंकार जैसे रघुपति राघव राजा राम, मैंने आपको ये उदाहरण दिए थे, चारुचंद्र की चंचल किरणें, रघुपति राघव राजा राम। तो इसमें च च और र की आवृत्ति बार बार हो रही है तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। उसी तरह मैंने आपको यमक अलंकार की परिभाषा बताई थी कि यमक अलंकार, अब देखिए अनुप्रास में वर्ण एक से अधिक बार आता है और यमक अलंकार में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आता है, लेकिन उनका अर्थ अलग होता है। ठीक है, जैसे कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, तो यहाँ पर एक कनक धतूरा हो गया और दूसरा कनक सोना हो गया, तो इन दोनों के अर्थ बिल्कुल अलग हैं। ठीक है, कनक कनक ते सौ गुनी, जैसे यहाँ पर कहा गया कि धतूरे से अधिक नशा सोने में होता है। क्यों? क्योंकि धतूरे को तो खाकर मनुष्य के दिमाग में नशा चढ़ता है, लेकिन सोना जैसे ही वो देखता है उसे नशा चढ़ जाता है। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि धतूरे से अधिक नशा सोने में होता है। तो अब यहाँ पर एक ही शब्द है, लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग हैं। इसी तरह काली घटा का घमंड घटा, अब यहाँ पर घटा दो बार आ रहा है तो इन दोनों का अर्थ अलग-अलग होगा। एक तो काली घटा मतलब बादल और दूसरा घटा कम होना। अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब है आपका श्लेष अलंकार। अब यहाँ पर श्लेष अलंकार, ठीक है, तीसरा है ये किसका? शब्दालंकार का तीसरा भेद है श्लेष अलंकार। अब श्लेष अलंकार क्या है? यहाँ पर श्लेष का अर्थ होता है, श्लेष का अर्थ है चिपकना। ठीक है, श्लेष का अर्थ है यहाँ पर चिपकना। अब ये चिपकना क्या हुआ? जहाँ पर एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके होते हैं, ठीक है, जहाँ पर एक शब्द होता है लेकिन उसके कई अर्थ होते हैं, वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। इसकी परिभाषा क्या होगी? जहाँ किसी एक ही शब्द में एक से अधिक अर्थ चिपके होते हैं, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि यहाँ पर शब्द एक ही होता है, लेकिन उस शब्द के अर्थ एक से अधिक होते हैं। अब जैसे एक मैं आपको इसका उदाहरण बताऊँगी। दे रहा हो कोकिल सानंद सुमन ज्यों मधुमय संदेश। देखिए, आपको इसको बहुत ध्यान से समझना होगा, तब जाके हमें ये समझ में आएगा। अब यहाँ पर देखिए, दे रहा हो कोकिल सानंद सुमन ज्यों मधुमय संदेश। अब यहाँ पर सुमन, सुमन के दो अर्थ निकलते हैं। शब्द एक ही है ना, सुमन एक से अधिक बार नहीं आया है, लेकिन ये शब्द एक है, लेकिन इसके अर्थ दो हैं। कैसे? सबसे पहला सुमन सुंदर मन, पहला अर्थ ये निकलता है, और दूसरा पुष्प। ठीक है, फूल को भी क्या कहते हैं हम? सुमन कहते हैं। तो यहाँ पर दो अर्थ निकल रहे हैं, एक तो सुंदर मन और दूसरा इसका अर्थ है पुष्प। अब दूसरा है मधुमय। मधुमय के भी यहाँ पर दो अर्थ हैं। सबसे पहला मधुर, पहला अर्थ है मधुर मतलब मीठा, और दूसरा अर्थ है बसंत ऋतु। ठीक है बच्चों, तो ये देखिए यहाँ पर दो अर्थ आ रहे हैं, एक तो मधुर मधुमय, मधुमय का पहला अर्थ होता है मधुर सुंदर, और दूसरा होता है बसंत ऋतु। अब यहाँ पर हम इसका अगर अर्थ लगाना चाहें तो हम क्या लिखेंगे? इसका अर्थ होगा कोयल सानंद, सानंद का अर्थ होता है आनंद, कोयल आनंदित होकर सुंदर मन वाले, सुंदर मन वाले लोगों को मधुर संदेश दे रही है कि, ठीक है, या फिर हम इसे लिख सकते हैं कि कोयल की वाणी सुंदर मन वालों को मधुर लगती है। अब ये हुआ और इसका दूसरा अर्थ निकलता है कोयल कोयल प्रसन्न होकर फूलों को यह संदेश दे रही है कि बसंत ऋतु आने वाली है। ठीक है, तो इसके दो अर्थ हो गए कि बसंत ऋतु आने वाली है। इस तरह से ये एक ही शब्द के दो अर्थ हुए। अगर हम देखिए, दे रहा हो कोकिल सानी, कि कोयल आनंद पूर्वक दे रही है संदेश, क्या सुमन, अगर हम इसका अर्थ फूलों से, सुंदर मन वाले लोगों से निकालते हैं तो यहाँ पे मधुर को जोड़ेंगे। ठीक है, कोयल आनंदित होकर सुंदर मन वाले लोगों को मधुर संदेश दे रही है। ठीक, और अगर हम सुमन को पुष्प मानते हैं तो कोयल प्रसन्न होकर फूलों को, फूल सुमन, फूलों को यह संदेश दे रही है कि बसंत ऋतु आने वाली है। तो यहाँ पर एक ही शब्द है, लेकिन उस शब्द के अनेक अर्थ हैं, एक से अधिक अर्थ हैं। अब इसका दूसरा उदाहरण देखिए। दूसरा उदाहरण होगा इसका, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून। पानी गए न उबरे मोती मानुस चून। अब यहाँ पर देखिए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। अब यहाँ पर ये जो पानी है, इस पानी के तीन अर्थ आते हैं अलग अलग। सबसे पहला देखिए, यहाँ पर पानी के तीन अर्थ हैं। सबसे पहला पानी का अर्थ है, अगर हम रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। सबसे पहले मोती, चमक, ठीक है। दूसरा सम्मान या इज्जत, पानी का अर्थ है ये बताया जा रहा है यहाँ पर। और तीसरा है जल, ठीक। ये यहाँ पर पानी के तीन अर्थ हो गए। सबसे पहला चमक, दूसरा सम्मान और तीसरा जल। अब इसका अर्थ हम कैसे निकालेंगे? हर हिसाब से हमारा इसका अलग अर्थ निकलेगा। कैसे? जैसे अगर हम कहते हैं रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, कि हे मनुष्य, ठीक है, देखिए इसका मतलब है कि मनुष्य को पानी बनाए रखना चाहिए, मतलब अपना सम्मान इज्जत बनाए रखनी चाहिए। अगर पानी चला गया अर्थात सम्मान चला गया तो मनुष्य का जीवन व्यर्थ हो जाता है, ठीक है। रहीमन पानी राखिए, रहीमदास जी कहते हैं कि पानी हम मनुष्य को अपनी इज्जत बनाए रखनी चाहिए। बिन पानी सब सुन, अगर पानी चल इज्जत चली गई तो इस संसार में जीना व्यर्थ है। पानी गए ना उबरे, अगर इस संसार में पानी नहीं रहा तो मोती, मोती कहाँ प्रकट होता है? पानी के अंदर, ठीक है। मानुष सम्मान को भी पानी कहा गया। और चून, चूना कैसे उभरता है? जब हम उस चूने में पानी डालते हैं तो वो उभर के ऊपर आता है। और अगर पानी ही नहीं रहा तो ये तीनों चीजें नहीं उभर सकती।
इसलिए यहाँ पर पानी के तीन अर्थ बताए गए हैं, चमक, सम्मान और जल। अब इसका मैं आपको एक उदाहरण और दे देती हूँ, ठीक है। अब देखिए दूसरा इसका अर्थ है, जैसे मैं यहाँ पर बोलूं कि मंगन को देखी, मंगन को देखी पट, मंगन को देखी पट देत बार बार है। अब यहाँ पर देखिए पट, मंगन को देखी पट देत बार बार है, अर्थात मांगने वाले को देखती है या कोई मनुष्य मांगने वाले को देखता है तो पट देत बार बार है। अब पट के दो अर्थ होते हैं, एक होता है वस्त्र और दूसरा होता है दरवाजा। तो हम इसके दो अर्थ लगा सकते हैं कि मांगने वाले को देखकर दरवाजा बार बार बंद कर देती है, और दूसरा अर्थ होता है कि मांगने वाले को देखकर पट बार बार वस्त्र देती है। तो ये इस तरह से इसके दो अर्थ हुए। तो अब आपको ये अच्छी तरह समझ आ गया होगा कि अर्थालंकार के तीन भेद हैं, अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार और श्लेष अलंकार। अब इसके बाद अर्थालंकार, ठीक है, अभी तो शब्दालंकार के भेद पढ़े हमने, अब हैं हमारे अर्थालंकार। अब सबसे पहले हम अर्थालंकार का की परिभाषा समझ लें कि इसकी परिभाषा क्या होती है। अर्थालंकार अर्थात अर्थ द्वारा, ठीक है, अर्थ के द्वारा उत्पन्न सौंदर्य का कार्य करते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, वहाँ पर तो शब्दों के माध्यम से अलंकार पैदा हुआ, लेकिन यहाँ पर शब्द के अर्थ, अर्थों के माध्यम से अलंकार पैदा होता है। इसके लिए थोड़ा सा अब मैं आपको ये बताऊँगी कि किस तरह से हम अर्थालंकार को समझ सकते हैं। यहाँ पर उपमेय और उपमान होते हैं। हमें इनको समझना बहुत ज़रूरी है, इसी के माध्यम से हम इस अलंकार को समझ पाएँगे। अब इसमें सबसे पहला भेद है उपमा अलंकार। ठीक है? ठीक है, इसके देखिए आप अर्थालंकार का सबसे पहला भेद है उपमा। उपमा अलंकार। ठीक, अब दूसरा है इसमें रूपक अलंकार, तीसरा है उत्प्रेक्षा अलंकार, फिर है अतिशयोक्ति अतिशयोक्ति अलंकार। और नंबर पाँच है मानवीकरण अलंकार। ठीक है? यहाँ पर देखिए, यह है, सबसे पहला है आपका उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार और मानवीकरण अलंकार। अब सबसे पहला हम पढ़ेंगे उपमा अलंकार। कैसे पता लगेगा हमें कि इस अर्थ में उपमा अलंकार है? सबसे पहले हम उपमा अलंकार की परिभाषा पढ़ेंगे कि जहाँ पर जब दो या जब दो व्यक्तियों या वस्तुओं में समान गुण के कारण समानता बताई जाती हो, समानता बताई जाती है, वहाँ उपमा अलंकार होता है। देखिए, उपमा अलंकार जहाँ पर हम किसी की तुलना किसी से करते हैं। जैसे मैं बोलूं कि कोमल की आँखें बहुत सुंदर हैं, मृग नयनी के समान है। कोमल की आँखें मृग के समान है, तो हम उसकी आँखों की तुलना किससे कर रहे हैं? हिरन की आँखों से। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम किसी की तुलना किसी दूसरे से करते हैं तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। जैसे जैसे सीता की आँखें मृग के समान चंचल हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो हमने सीता की, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमने सीता की आँखों की तुलना किससे की है? मृग के समान की है, मृग की आँखों के समान की है। यहाँ पर देखो हमें चार वस्तुओं का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहला उपमेय। उपमेय क्या है? जिस व्यक्ति या वस्तु की तुलना की जा रही हो, ठीक है, वस्तु की तुलना या समानता बताई जा रही हो, ठीक, उसे क्या कहते हैं? उपमेय। उसे कहते हैं उपमेय। अब यहाँ पर देखो उपमेय क्या है? सीता की आँखें, सीता की आँखें, ये क्या हो गया? उपमेय। दूसरा होता है उपमान। उपमान में क्या होता है? जिस वस्तु से, जिस वस्तु या व्यक्ति से समानता बताई जा रही है, जा रही है। अब यहाँ पर किससे समानता बताई जा रही है? मृग से। ठीक है, सीता की आँखों को किसके समान बोला है? मृग। तो यहाँ पर उपमान क्या हुआ? मृग। ठीक, अब तीसरा आता है साधारण धर्म। साधारण धर्म। अब साधारण धर्म क्या हुआ? इसमें किसी के समान गुण और धर्म की समानता बताई जाती। इसमें समान गुण या धर्म की समानता बताई जाती है। ठीक है? अब यहाँ पर किस की समानता किस की तरह बताई जा रही है? सीता उपमेय हो गई, मृग उपमान हो गया और चंचल। किसके समान बताएँ? मृग के समान क्या है? चंचल। तो ये क्या हो गया? साधारण धर्म। चंचल हुआ साधारण धर्म। और नंबर चार है वाचक शब्द। वाचक शब्द क्या होता है? समानता को बताने वाला। समानता को बताने वाला। अब यहाँ पर कौन समानता को बता रहा है? के समान। ठीक, ये के समान। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ, सीता, सीता क्या हुआ? उपमेय। मृग उपमान, चंचल साधारण धर्म और के समान वाचक शब्द। बस ये चीज अगर आप थोड़ा सा इसको समझ लोगे तो आपको उपमा अलंकार पहचानने में कभी कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, सिर्फ आपको ये उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म, इन चीजों को, इन चार चीजों को याद रखना है। उसके बाद आपको ये बहुत आसानी से समझ आ जाएगा। चलिए इसका मैं एक उदाहरण और दे देती हूं आपको। अब इसका एक उदाहरण और देखिए। हरिपद, हरिपद कोमल कमल से। ठीक है, अब हरिपद यहां पर देखिए, सबसे पहले हमें उपमेय, उपमान, साधारण धर्म ये पहचानने हैं और वाचक शब्द। अब हरिपद कोमल कमल से, अब इसमें उपमेय क्या है? हरिपद कोमल कमल से हमने ईश्वर के कमल जो है, कोमल के कमल, ईश्वर के जो चरण हैं कमल के समान कोमल है। अब इसमें सबसे पहले उपमेय क्या होगा? हरिपद। किसके चरणों की तुलना की जा रही है? ईश्वर के। किससे? कमल से। ठीक है, हरिपद ईश्वर के पद किसके समान है? कमल के समान। साधारण धर्म क्या है? इसमें समानता क्या दिखाई जा रही है? कोमल। और वाचक शब्द जो इनको जोड़ रहा है से।
हरिपद कोमल कमल से, हरिपद उपमेय कोमल उपमान कमल, सॉरी ये आ, उपमान ये होगा और कोमल होगा साधारण धर्म और वाचक शब्द। तो ये इस तरह से आपने उपमा अलंकार की पहचान करनी है। तो बच्चों, इसको मैंने आपको जितना भी ये आपको अभी तक पढ़ाया है, शब्दालंकार और अर्थालंकार का जो ये उपमा अलंकार जो मैंने आपको समझाया, आप इसको बहुत अच्छे से समझोगे और इसको जो भी है अपना फेयर नोटबुक में इस काम को करोगे। और जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मैं आपको आगे के इसके भेद बताऊंगी। Thank you.